Hello friends, welcome back to Jhaji kitchens. जी हाँ दोस्तों, आज चलते हैं फिर से एक बार घूम के आते हैं बिहार और लेते हैं बिहार की इस सुपर डिलीशियस मकुनी का जायका। जी हाँ दोस्तों, मकुनी आपने अगर नाम सुना है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और नहीं सुना है तो भी मुझे कमेंट करके बताइएगा। तो ये मकुनी आज हम बनाएंगे बिल्कुल आसान तरीके से। अगर आपने लिट्टी चोखा खाया है तो बिल्कुल उसी से मिलती जुलती ये रेसिपी है, लेकिन बहुत ही डिलीशियस, बहुत ही स्वादिष्ट ये मकुनी बनती है। तो इसके लिए मैंने ले लिया है यहाँ पे दो कप सत्तू। तो बिहार में सत्तू की आपको बहुत ही ज़्यादा प्रचलन दिखेगा। सत्तू का शरबत, सत्तू की लिट्टी, सत्तू का ये मकुनी, क्योंकि बिहार का जो वातावरण है उसमें सत्तू जो है बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। तो जिस जगह का जो भी फ़ायदेमंद होता है तो वहाँ के लोग उन चीज़ों को ज़्यादा सेवन करते हैं ताकि वो उनकी बॉडी जो है उस चीज़ के लिए एब्ज़ॉर्ब कर लेती है। तो देख सकते हैं यहाँ पे तो सत्तू की बहुत सारी चीज़ें बिहार में बनती है। तो सत्तू मैंने यहाँ ले लिया है और यहाँ मैंने ले लिया है बारीक कटे हुए प्याज और ढेर सारा बारीक कटा हुआ लहसुन, और यहीं पे हम इसमें दो नींबू भी निचोड़ देंगे खटास के लिए, स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देंगे। और ये देखिए नींबू हमें इसमें अच्छे से डालना है क्योंकि नींबू का जो फ्लेवर है ना, ये हमारे सत्तू का जो पेस्ट है इसको उभार के लाता है। जी हाँ दोस्तों, तो बिहार में सत्तू का बड़ा ही प्रचलन है और सत्तू की बहुत सारी वैरायटी, बहुत सारी डिशेज़ आपको बिहार में दिखेंगी और ये बहुत फ़ायदेमंद भी होते हैं और ये बहुत जायकेदार भी बनते हैं। जैसे कि लिट्टी चोखा को कौन नहीं जानता, बिहार का ना हो के पूरे भारत का वो एक फेवरेट डिश बन गया है। तो इसी तरह से ये मकुनी भी बहुत ही डिलीशियस, बहुत ही टेस्टी है। तो इसमें अचार के मसाले का बड़ा ही आ, काम होता है। जी हाँ दोस्तों, तो अगर आप पसंद करते हो और आपके पास अचार हो तो इस तरह से अचार का मसाला निकाल के आप इसमें डाल दें। तो ये देखिए मैंने सारे अचार में से मसाला उतारा है और वो डाला है और इसमें मैं ऐड करूँगी अचार का ही तेल। तो अगर आपके पास भी अचार का तेल हो या अचार हो तो आप ज़रूर डालिएगा, और ना हो तो आप यहाँ पे थोड़ा सा सरसों का तेल भी यूज़ कर सकते हैं। तो बहुत ही डिलीशियस, बहुत ही यूनिक डिश है फ्रेंड्स। तो वीडियो को स्किप करके ना देखिए, पूरा देखिए, क्योंकि जो इसका पेस्ट तैयार होता है ना, इसमें अगर हमने कुछ भी मिस कर दिया आप देखना तो हमारी मकुनी जो है अच्छी नहीं बनेगी, कुछ ना कुछ उसमें मिसिंग रह जाएगा। तो इसलिए आप पूरा देखें। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने कुछ पत्तियाँ पुदीना की ले ली हैं फ्लेवर के लिए, बहुत ही फ्रेशनेस सा इसका जो है फ्लेवर आएगा। तो लेकिन ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपके पास हो तो आप डालें, ना हो तो बिल्कुल ना डालें।
और मेरे पास है इसलिए मैं डाल रही हूँ। तो इससे बहुत ही अच्छी एक फ्रेशनेस आएगी हमारे सत्तू के पेस्ट में। इसके बाद हम डालते हैं यहाँ पे हरी धनिया पत्ती। तो हरी धनिया पत्ती आपको स्किप नहीं करना है, ढेर सारा आपको डालना है हरी धनिया पत्ती यहाँ मकुनी के पेस्ट में। और इसी तरीके से हम इसमें थोड़ा सा पानी मिला के इस पेस्ट को थोड़ा सा मॉइस्चर कर देंगे ताकि जो हम फिलिंग करेंगे वो हमारा ड्राई अप ना रहे बहुत ज़्यादा, ताकि खाने में हमारे गले में वो अटके नहीं। जी हाँ दोस्तों, तो इसको हमें थोड़ा सा मॉइस्चराइज़ करना पड़ता है, चाहे वो ऑयल से हो जाए, चाहे अगर ऑयल से पूरा नहीं होता, क्योंकि बहुत ज़्यादा ऑयल हमें इसमें नहीं डालना होता है, तो हम थोड़ा-थोड़ा करके इसमें हल्का सा पानी की छींटें हमें डालनी होती है ताकि जो सत्तू का पेस्ट है वो मॉइस्चर आ जाए इसमें अच्छे से। जी हाँ दोस्तों, तो देख सकते हैं हमारा सत्तू के पेस्ट का जो आ, पूरा पेस्ट बनेगा वो कुछ इस तरीके से बनेगा और इसको हम बहुत ही बढ़िया से बनाते हैं मकुनी। और ये देखिए हमारी मकुनी जो है कुछ इस तरीके से बनेगी और इसके साथ ही मैं बनाऊंगी डिलीशियस सी लहसुन टमाटर की चटनी और बहुत ही डिलीशियस ये रेसिपी है दोस्तों। तो एक बार आप भी इसको ज़रूर ट्राई करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और मुझे जैसे ही अपना प्यार और सपोर्ट आप लोग दे रहे हैं ऐसे ही देते रहें। और ये देखिए हमारे जो मकुनी का पेस्ट है सत्तू वो बन चुका है, एकदम रेडी हो चुका है। और अब हम चलते हैं आगे की तैयारी करते हैं और आगे की तैयारी के लिए हम इसका आटा भी लगा लेंगे। ये देखिए कुछ इंग्रेडिएंट्स हमारे रह गए थे, वो भी मैं आपको दिखा देती हूँ। मैंने यहाँ पे हरी मिर्च भी ऐड कर दिया है बारीक कटा हुआ, और ये अचार का तेल है जो मैंने इसमें ऐड कर दिया है। इससे बहुत अच्छी इसमें एक झांस आएगी और अचार की जो खुशबू होती है ना वो आएगी। तो इसमें सत्तू के पेस्ट में इसका बहुत ही महत्व है। तो अगर आपके पास अचार का तेल हो तो आप इसमें ज़रूर मिलाइएगा, बहुत ही अच्छा टेस्ट आपको मिलेगा मकुनी का। जी हाँ दोस्तों, तो ये देखिए हमारा पेस्ट जो है बनके तैयार हो। तो लगा लेते हैं अब इसके लिए आटा। तो आटा लगाने के लिए हम आटा ले लेंगे, हल्का सा नमक डाल लेंगे, थोड़ा सा अजवाइन डाल के थोड़ा ऑयल डाल लेंगे और बस थोड़ा थोड़ा पानी करके थोड़ा सा ढीला आटा हमें नॉर्मल आटे से लगाना होता है दोस्तों। बहुत ज़्यादा गीला आपको नहीं करना, बस हल्का सा आपको आ, थोड़ा सा हल्का सा आपको गीला आपको उठाना है ये आटा, ताकि ये आटा जो है हमारा नरम रहे, सॉफ्ट रहे, ताकि हम जब मकुनी का पेस्ट जब इसमें भरेंगे और बेलन लगाएंगे ना इस पर, तो ज़्यादा ज़ोर से हमें बेलन ना लगाना पड़े, नहीं तो हमारे मकुनी जो है फट सकते हैं। तो इस बात का हमें ध्यान रखना है। तो ये देखिए आटा हमने लगा लिया है और इस तरीके से हमें लोइयाँ बना लेनी है।
और लोइयाँ हमें ऐसे बनानी है ताकि हमें स्टफिंग जो है बहुत अच्छे से कर सकें। और इस देखिए, इसको हम अंगूठे से पुश करके दबा दबा के हमें इसमें सत्तू का पेस्ट भरना है ताकि फीलिंग हमारी जितनी ज़्यादा अच्छी रहेगी, पराठों का स्वाद हमें उतना ही ज़्यादा अच्छा मिलेगा। तो ये देखिए, बिल्कुल इसी तरीके से दूसरे और बाकी के सारे भी हम फिल कर लेंगे। और ये हमारा मकुनी जो है बहुत ही डिलीशियस सब बन के तैयार हो जाएगा। तो है ना बहुत ही जायकेदार मकुनी, बिहार का एकदम फेमस डिश। तो घर बैठे आप पा सकते हैं बिहार की फेमस डिश का जायका। तो ये डिश आप ये रेसिपी ज़रूर बनाइए, ज़रूर खाइए, इसका स्वाद लीजिए, जायका लीजिए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपकी मकुनी कैसी बनी। जी हाँ दोस्तों, बनाना बिल्कुल आसान है। कुछ भी ऐसी चीज़ें इसमें यूज़ नहीं हुई है जो आपको आपकी किचन में अवेलेबल ना हो। और ये देखिए, जैसे नॉर्मल रोटी हम बेलते हैं वैसे ही हमको तैयार कर लेने हैं अपने सारे पराठों के लिए। और सभी को तैयार करने के बाद हम तवे को करेंगे बहुत अच्छे से हीट अप और मीडियम फ्लेम पे अपने सारे पराठों को घी या तेल में सेकेंगे। जी हाँ दोस्तों, तो अगर आपको फ्लेवर अच्छा लगता हो तो आप सरसों के तेल में इसको सेकें। तो हमें सरसों का तेल थोड़ा डाइजेस्ट होने में प्रॉब्लम होती है, तो इसलिए मैंने यहाँ पे वेजिटेबल ऑयल का ही यूज़ किया है। सरसों के तेल में और भी ज़्यादा ये टेस्टी बनता है। तो अगर आपको पसंद है तो आप इस मकुनी को सरसों के तेल पे ही सेके, बहुत ही अच्छा टेस्ट लगेगा आपको। और ना हो तो आप वेजिटेबल ऑयल में भी इसको बना सकते हैं। तो इस तरीके से आप देखिए दोनों तरफ से उलट पलट के अच्छे से सेक लेंगे और ये देखिए हमारा मकुनी जो है बन के हो जाएगा तैयार, बहुत ही डिलीशियस सा। तो फ्रेंड्स है ना बढ़िया एकदम जायकेदार चटपटी मकुनी का आप भी ले जायका। इसीलिए मैं ये रेसिपी लेके आई हूँ आप लोगों के लिए ताकि आपको बिहार ना जाना पड़े, घर बैठे अपने किचन में बैठे बैठे आपको बिहारी डिश का जायका मिल जाए। और ये देखिए हमारी मकुनी जो है बन के हो गई है तैयार, बहुत ही डिलीशियस, बहुत ही चटपटी, सुपर टेस्टी, एकदम जिसे कहते हैं परफेक्ट मकुनी बन के तैयार हो गई है। और इसके साथ मैंने सर्व किया है टमाटर लहसुन की चटनी। तो सोने पे सुहागा इसका टेस्ट आ गया है। तो ये मकुनी ज़रूर बनाएं, ज़रूर खाएं, पूरे परिवार के साथ इसको एंजॉय करें। बहुत ही डिलीशियस, बहुत ही टेस्टी मकुनी। और दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं फिर एक नई वीडियो में, तब तक।